Hello friends, you are welcome in million concepts of English. हम आज पढ़ेंगे नरेशन। तो आप जानते हो नरेशन एक Direct Narration होता है और दूसरा Indirect Narration होता है। तो डायरेक्ट से Indirect Narration कैसे बदला जाता है, कौन-कौन से रूल्स हैं, तो इसमें हम पढ़ेंगे आज Assertive Sentence और बिल्कुल शुरू से पढ़ेंगे और एक एक शब्द को और एक एक रूल्स को बहुत इजीली जानेंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहले हम समझ लेते हैं नरेशन का अर्थ। देखिए, नरेशन जो शब्द का अर्थ है वो है बातचीत। तो बातचीत को हम दो तरह से करते हैं। एक होती है Direct Narration जिसको बोलते हैं सीधी बात, और दूसरा होता है Indirect Narration जिसको बोलते हैं अपने शब्दों में बात। देखिए, वक्ता की बात को ज्यों का त्यों कहना जो है Direct Narration कहलाता है। ये समझ लीजिए, यदि हमने किसी भी व्यक्ति की बात को अगर रिकॉर्डर में रिकॉर्ड कर लिया है और उसको हम दोबारा सुनते हैं तो उसकी बात हमको ज्यों का त्यों सुनाई देगी, तो उसको बोलते हैं हम Direct Narration. तो इसमें राम सेड टू सीता, तो राम और सीता में बात हो रही है। I am not feeling well, ये इनके द्वारा कही गई बात है। तो राम के द्वारा कही गई बात है I am not feeling well. तो किसी के द्वारा कही गई बात को हम इन्वर्टेड कॉमा में लिखते हैं तो ये स्पीच कहलाती है। तो ये सेंटेंस जो है आपका ये Direct Narration का है, यानी कि डायरेक्ट स्पीच का है। दूसरी बात, Indirect Narration यानी कि वक्ता की बात को अपने शब्दों में कहना जो है वो Indirect Narration कहलाता है। Ram told Sita that he was not feeling well, ये ऊपर वाले डायरेक्ट सेंटेंस का Indirect Narration है। तो इसमें बदलते समय क्या-क्या चेंजेस आए और ये चेंजेस के रूल्स क्या हैं, इनको कैसे बदला गया, इन सारी बातों को हम इसमें सीखेंगे। तो हम पहले समझ लेते हैं इस डायरेक्ट सेंटेंस को। तो देखिए, इस डायरेक्ट सेंटेंस में जो आपका Assertive Sentence है, ये समझ लीजिए, राम सेड टू सीता, इस सेंटेंस को समझिए।
इसमें राम जो है ये बात को कहने वाला है, क्योंकि नरेशन जो शब्द का अर्थ है उसका मतलब बातचीत है, और जब बातचीत है तो नेचुरल है इसमें दो लोग होंगे, एक कहने वाला होगा, एक सुनने वाला होगा, और फिर उनके बीच की बात होगी। देखिए ये चीज़ें होनी जरूरी हैं, तभी तो हम बातचीत कहेंगे। तो इस सेंटेंस को देखिए, राम इस सेंटेंस में बात को कह रहा है और सीता जो है सुनने वाले, यानी कि राम और सीता दो लोगों के बीच में बात हो रही है। तो राम सीता से कह रहा है I am not feeling well, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। तो ये इनके कही गई बात है। तो इस सेंटेंस में जिसमें बात को कहने वाला होता है, बात को सुनने वाला होता है, उस एरिया को हम बोलते हैं आपका रिपोर्टिंग वर्ब। और कॉमा और इन्वर्टेड कॉमा ये दूसरा पार्ट कहलाता है, और तीसरा जो पार्ट कहलाएगा वो है आपका रिपोर्टेड स्पीच, यानी इनके द्वारा जो बीच की कही गई बात है उसको हम रिपोर्टेड स्पीच कहेंगे। तो नेचुरल है। अब हम डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाएँ। देखिए इस Direct Narration के सेंटेंस को अगर हम Indirect Narration में बदलते हैं तो नेचुरल है कि एक, दो और तीन, इन्हीं तीन पार्ट्स में आपको चेंज करना पड़ेगा। गिन गिन कर, बोल बोल कर आपको इन्हीं तीन पार्ट में चेंज करना पड़ेगा। तो डायरेक्ट से नरेशन, Direct Narration से Indirect Narration बनाने के लिए तीन चेंजेस होते हैं। एक रिपोर्टिंग वर्ब में चेंज होगा, दूसरा कॉमा इन्वर्टेड कॉमा में चेंज होगा, और तीसरा रिपोर्टेड स्पीच में चेंज होगा। यानी कि आप चेंज करना चाह रहे हैं तो ये तीन चेंज करने पड़ेंगे। अब how to change direct into indirect sentence. अब हम चेंज की बात करें तो नियम कैसे काम करते हैं और कैसे बदलते हैं, ये इस बात पर निर्भर करता है कि रिपोर्टेड स्पीच का प्रकार क्या है। यानी कि रिपोर्टेड स्पीच का जो सेंटेंस है वो आपका असर्टिव है, इंटरोगेटिव है, इंपेरेटिव है, एक्सक्लेमेटरी है, ऑप्टेटिव है, इसके अनुसार नियम लगेंगे। यानी कि कहने का अर्थ है नियम इन पाँचों सेंटेंस के अनुसार बदलेंगे, लेकिन चेंज आपके यही होंगे तीन। तो ये जो चेंज, तीन चेंज है, वर्ब में चेंज, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा में चेंज और रिपोर्टेड स्पीच में चेंज, ये चेंज कैसे लगेंगे ये निर्भर करता है कि हमारा सेंटेंस किस प्रकार का है। तो देखिए, Ram said to Sita I am not feeling well, ये आपका Assertive Sentence है।
एक, दो, तीन चेंज होंगे, अलग अलग प्रकार से होंगे। Ram said to Sita where are you going, ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। वही तीन नियम अब फिर बदल जाएंगे। Ram said to Sita please come with me, यहाँ पर ये इंपेरेटिव सेंटेंस है। चेंज वही तीन होंगे, रिपोर्टिंग वर्ब में चेंज, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा चेंज और रिपोर्टिंग स्पीच में चेंज, लेकिन बदल जाएंगे। Ram said to Sita hurray we have won the match, ये एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है। Ram said to Sita may God bless you, ये आपका ऑप्टेटिव सेंटेंस है। तो आप यहां देख रहे हैं कि आपका जो रिपोर्टेड स्पीच हो सकती है ये आपके पांच प्रकार के सेंटेंस में हो सकती है। तो नेचुरल है कि पांचों प्रकार के सेंटेंस में रिपोर्टिंग वर्ब में चेंज, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा में चेंज और रिपोर्टेड स्पीच में चेंज होंगे और हर सेंटेंस के अनुसार बदल जाएंगे। तो अभी हम जो पढ़ेंगे वो है Assertive Sentence से हम डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाएंगे तो रूल कौन कौन से लगते हैं। फिर हम अगले पार्ट में पढ़ेंगे इंपेरेटिव सेंटेंस को, सॉरी इंट्रोगेटिव को, फिर इंपेरेटिव को, ऐसे क्रम से पढ़ेंगे। तो अभी हम पढ़ रहे हैं Assertive Sentence को। तो समझ लीजिए अब Assertive Sentence आपने अभी देखा, Ram said to Sita I am not feeling well, यही तो आपका Assertive Sentence है। हो सकता है देर लग रही हो, बोरियत महसूस ना करें, पूरा वीडियो देखें, एक एक बात समझ में आ जाएगी, क्योंकि हम मैं सेंटेंस को समझा रहा हूं, चेंज तो हो जाएगा। ये सेंटेंस है आपका, चलिए इसको हम बॉक्स में बंद कर लेते हैं। ये सेंटेंस है आपका। अब इस सेंटेंस को डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बदल, बदलेंगे तो समझ लीजिए ये सेंटेंस लगभग ऐसे ही नहीं आता, कभी-कभी इस तरह इसकी बनावट हो सकती है। I am not feeling well, Ram said to Sita, Sita said Ram I am not feeling well, इस तरह भी इस सेंटेंस लिखा हुआ आ सकता है। Ram said Sita I am not feeling well, ये सेंटेंस इस प्रकार भी लिखा हुआ आ सकता है। तो कहने का मतलब है ये जो सेंटेंस है ये आपको चार तरह से लिखा हुआ आपको दिखाई देगा। अब जब आप इसको चेंज करेंगे तो चाहे इस तरह लिखा हो या आपका इस तरह लिखा हो, किसी भी तरह लिखा हो, लेकिन चेंज आप इसी तरह करेंगे जैसा कि आपका ऊपर बना हुआ है। यानी कि ये सेंटेंस किसी भी तरह हो, हो इस तरह बनाकर ही चेंज करेंगे। अब बात करते हैं चेंज की। तो हम रूल्स की बात करें तो पहला चेंज रिपोर्टिंग वर्ब में चेंज होगा। तो आपका Assertive Sentence है तो सैड का तो सैड रहने देंगे, से का से रहने देंगे और सेज का सेज रहने देंगे यदि कोई ऑब्जेक्ट ना हो।
जैसे he said I am not feeling well, अगर ये सेंटेंस है तो क्या बनेगा? ही सेड। बस इस सेड को अब हम सेड ही रहने देंगे, इसको चेंज नहीं करेंगे, ठीक। अब वो कह रहे हैं कि जब से, सैड से और सेज के बाद कोई ऑब्जेक्ट होता है तो सैड टू होता है तो उसको टोल्ड में बदल देंगे, से टू होता है तो उसको टेल में बदल देंगे, और सेज टू होता है तो टेल्स में बदल देंगे। अब समझिए, जैसे ही सेड टू मी ये होता और सेंटेंस आपको होता I I am not feeling well, तो क्या बदल, बदलते हम? ही सेड टू का टोल्ड हो जाता, ही टोल्ड मी, समझ गए? तो अगर सेड या से या सेज के बाद कोई ऑब्जेक्ट ना होता तो हम क्या करते? से को से रहने देते, सैड को सैड रहने देते, सेज को सेज रहने देते। लेकिन इनके बाद टू लगा है और इनके बाद कोई ऑब्जेक्ट है, जैसे ये ऑब्जेक्ट है तो हमने इसको टोल्ड में बदल दिया। तो पहला सेंटेंस है he said you should help him, तो he said that I should help him. अब दूसरा नियम समझिए, इतना समझ गए होंगे। दूसरा नियम है कॉमा तथा इन्वर्टेड कॉमा हटा करके हम क्या करेंगे, कंजक्शन दैट लगाते हैं। और फिर आता है रिपोर्टेड स्पीच में चेंज। तो रिपोर्टेड स्पीच में चेंज जो होते हैं वो आपके दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है पर्सनल प्रोनाउन में चेंज और दूसरा होता है टेंस चेंज। अब पर्सनल प्रोनाउन में जो चेंज है वो समझ लेते हैं कि पर्सनल प्रोनाउन हमारे कौन-कौन से प्रकार के होते हैं। देखिए ये है आपके पर्सनल प्रोनाउन, क्योंकि इन्हें पर्सनल प्रोनाउन इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें तीन पर्सन होते हैं। फर्स्ट पर्सन जो कि बात करने वाला होता है उसमें आई और बी आते हैं, ऑब्जेक्ट के रूप में आई का मी और पजेसिव के रूप में माई, और बी का सब्जेक्ट, अस ऑब्जेक्ट और आवर पजेसिव। ये आपके फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन है। तो फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन वो प्रोनाउन होते हैं जो बात कहने वाले यानी कि वक्ता से संबंधित होता है। समझ लीजिए कोई भी व्यक्ति बात करेगा तो वो क्या कहेगा, या तो कहेगा मैं ऐसा कह रहा हूं या हम ऐसा कह रहे हैं। तो आई और बी ये बोलने वाले से संबंधित होते हैं, और सेकंड पर्सन यू होता है ये सुनने वाले से संबंधित होते हैं। You subject है, यू ऑब्जेक्ट है और योर पजेसिव है। और थर्ड पर्सन प्रोनाउन में ही, सी, इट और दे आते हैं।
ही का him object, his possessive case, she का her object, her possessive case, it का object it, it, its possessive case, its बना लीजिए, दे का them possessive case, sorry objective case और देयर पजेसिव केस। तो ये जो आपके पजेसिव या जो आपके पर्सनल प्रोनाउन हैं ये सारे आपके उसमें आएँगे, यानी कि रिपोर्टेड स्पीच में आएँगे, इनको चेंज करना पड़ेगा। तो ये टेबल जो है रूल नहीं है, ये टेबल आपको याद होनी चाहिए और पता होना चाहिए कौन सा फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन है, कौन सा सेकंड पर्सन प्रोनाउन है और कौन कौन से प्रोनाउन आपके थर्ड पर्सन में आते हैं। तो जो रूल्स हैं वो कुछ इस प्रकार हैं। ये रूल्स हैं रिपोर्टेड स्पीच के जो पर्सनल प्रोनाउन आएँगे तो वो रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट के अनुसार बदलते हैं, यानी कि फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार बदलता है, सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार बदलता है और थर्ड पर्सन जो है नहीं बदलता। यही कारण है कि हम इसको आपने पढ़ा होगा 123 बटे, अ, सन बोलते हैं, क्योंकि फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार बदलता है, सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार बदलता है और थर्ड पर्सन नहीं बदलता है। तो इस बात को ध्यान रखेंगे। अब देखिए बदलते कैसे हैं। एग्जाम्पल देखिए, Sohan says to Geeta I will help you. तो आपने क्या पढ़ा, सेज टू को हम टेल्स में बदल देते हैं, ये आपने रूल फर्स्ट पढ़ा। कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटा करके दैट लगाते हैं, ये आपने रूल सेकंड पढ़ा। अब करते हैं हम पर्सनल प्रोनाउन की चेंज। और पर्सनल प्रोनाउन में आपने पढ़ा आई आपका फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन है, सब्जेक्ट के अनुसार बदलेगा, और यू आपका सेकंड पर्सन प्रोनाउन है, ये ऑब्जेक्ट के अनुसार बदलेगा। तो और इस तरह समझ में ना आए तो समझ लीजिए। Sohan says to Geeta, Sohan Geeta से कहता है आई विल हेल्प यू, मैं तुम्हारी मदद करूँगा। सोहन और गीता में बात हो रही है, तो सोहन कह रहा है कि मैं तुम्हारी मदद करूँगा, तो कौन मदद करेगा, यानी कि सोहन मदद करेगा। किसकी मदद करेगा, यू तुम्हारी, यानी कि गीता की मदद करेगा। तो आई जो आपका पर्सनल प्रोनाउन है सोहन के लिए आया है, और यू जो आपका पर्सनल प्रोनाउन है ये गीता के लिए आया है। तो नेचुरल है कि आई फर्स्ट पर्सन है, सब्जेक्ट सोहन के अनुसार बदलेगा, यू सेकंड पर्सन है, गीता जो कि ऑब्जेक्ट है उसके अनुसार बदलेगा। तो नेचुरल है कि सी सोहन और गीता के अनुसार ही यहाँ पर आपके प्रोनाउन लगेंगे। तो Sohan tells Geeta that he, यानी कि सोहन विल हेल्प गीता, यानी कि हर। तो ये जो ही सोहन के अनुसार बदला और यू जो है की जगह हर हो गया, ये गीता के अनुसार बदला।
सेकंड पर सेंटेंस देखिए, you says to him I will help him. तो you says to का से टू का टेल में बदल गया, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटा करके दैट आ गया। अब बदलिए you, I will help you. I कौन? फर्स्ट पर्सन है, सब्जेक्ट अनुसार यू, तो यू को उठा के ले आते हैं, you will help him. Him कौन? हिम, हिम तो थर्ड पर्सन तो नहीं बदलेगा, हिम थर्ड पर्सन है तो नहीं बदलेगा, ज्यों का त्यों रहेगा। तो अभी पढ़ा था कि थर्ड पर्सन नहीं बदलते हैं। थर्ड सेंटेंस देखिए, Ram says to you they always do right things at the right moment. तो बिल से टू लिखा है तो से टू को हम टेल बदल ही देते हैं, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटा करके दैट लगाई देते हैं। अब बदलेगा they always do right things at the right moment. यहाँ पर दे प्रोनाउन आया है, तो जैसा कि आप जानते हैं कि दे आपका कौन सा पर्सन प्रोनाउन है, थर्ड पर्सन प्रोनाउन है, तो वो नहीं बदलता है, तो हमने ज्यों का त्यों उसको लिख दिया। फोर्थ सेंटेंस देखिए, he said you are doing well. देखिए इस सेंटेंस में यू दिया है और यू आपका सेकंड पर्सन प्रोनाउन है, और आप अच्छी तरह जानते हैं सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार बदलता है, और इस सेंटेंस में ऑब्जेक्ट नहीं दिया है। देखो ऑब्जेक्ट नहीं दिया, सेड के बाद सेड ही रहने दिया है, ऑब्जेक्ट नहीं दिया, तो यू बदलेगा ऑब्जेक्ट के अनुसार। तो ये बात समझ लीजिए कि यू को यू में छोड़कर, यू में को यू में मत रहने दीजिए, तो जैसा आपको भाव उचित लगे किसी में बदल दीजिए यू को छोड़कर। तो he said that I was doing well, I में बदल दिया। He was doing well, he में बदल दो। She was doing well, she में बदल दो। They were doing well, they में बदल दो। लेकिन उचित जो इसका अर्थ निकलता है वो आई निकलता है, तो इसलिए हमने इसको आई में बदला है। और आपने पढ़ा होगा कि यू को थर्ड पर्सन बदल देते हैं, ऐसा जरूरी नहीं है। हमारा सेंस किस प्रकार का काम करता है हम इस तरह से उसको बदलते हैं, क्योंकि टीजीटी एग्जाम में हमने इसको आई में ही बदला तो सेंटेंस सही हुआ तो आई में ही बदलना चाहिए। Sita said wherever you go I will follow you. तो Sita said that wherever he went she would follow him. अब हम यहाँ पर कहेंगे कि आपने आई में क्यों नहीं बदला, आई में इसलिए नहीं बदला, भाई सीता और राम की बात हो रही है, तो राम कह रहे हैं तुम मेरे साथ मत आओ जंगल के लिए, मैं जंगल में अकेला जाना चाहता हूँ। तो सीता कहती हैं जहाँ कहीं भी आप जाओगे हम आपका जो है अनुसरण करेंगे, वहीं फॉलो करेंगे। तो ऐसी स्थिति में हम समझ रहे हैं कि यू शब्द राम के लिए आया है, तो हमने उन राम को सोच करके इस यू को ही में बदला। ये कारण था कि हमने यहाँ पर आई नहीं बदला, क्योंकि मुझसे नहीं कहा सीता ने, सीता ने राम से कहा। अब दूसरा जो चेंज आ रहा है कि हमने बिल का वुड बदल दिया और ऊपर वाले में आर का वॉज बदल दिया, ये कैसे बदला? ये है आपका टेंस चेंज। तो दूसरा हम जो चेंज समझते हैं वो है आपका टेंस चेंज। तो कह रहे हैं टेंस चेंज, पहली बात तो ये समझिए होता कब है। तो इसमें दो सिचुएशन होती हैं। एक तो रिपोर्टेड जो आपकी स्पीच आती है कॉमा इन्वर्टेड कॉमा में लिखी हुई, पहली शर्त है कि इसमें एक तो टेंस चेंज होगा और दूसरा टेंस चेंज नहीं होगा। तो उन चीज़ों को, उन स्थितियों को समझते हैं जब टेंस चेंज बदलेगा, और उनको भी समझते हैं जब टेंस चेंज नहीं होगा। तो पहले देखो क्या लिखा है, यदि रिपोर्टेड वर्ब का टेंस पास्ट में है, यानी कि रिपोर्टेड वर्ब का टेंस पास्ट में है, केवल तब ही रिपोर्टेड स्पीच का टेंस चेंज होगा। ये बहुत बड़ा नोट है, इसको ध्यान कर लीजिए। लेकिन यदि रिपोर्टेड स्पीच का सेंटेंस यूनिवर्सल ट्रूथ है, हैबिचुअल फैक्ट है, प्रोवर्ब है, हिस्टोरिकल फैक्ट है, तब उसे ज्यों का त्यों लिखते हैं। अब इसको समझिए, इस सेंटेंस को देखिए, इन्होंने, हमने तीन प्रकार के सेंटेंस यहाँ पर लिखे हैं, ऊपर कर लेते हैं थोड़ा सा। पहला सेंटेंस देखिए, ही सेड टू मी। आप जानते हैं ये जो अंडरलाइन किया गया है ये आपका क्या है, ये जो सेंटेंस है आपका रिपोर्टिंग वर्ब है, और रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस किसमें है, नेचुरल है कि ये आपका पास्ट में है, दिखाई दे रहा होगा ही सेड टू मी, ये पास्ट में है। अब हम इस जो दूसरा पार्ट है इसका टेंस चेंज करेंगे, क्योंकि ये वाला सेंटेंस पास्ट में है तो इसका टेंस चेंज करेंगे। अब दूसरा सेंटेंस देखिए, ही सेज टू मी, ये सेंटेंस प्रेजेंट में है, तो इस वाले सेंटेंस का हम टेंस चेंज नहीं करेंगे। अगला सेंटेंस देखिए, ही विल से, ये सेंटेंस फ्यूचर में है, तो ये जो रिपोर्टेड स्पीच है इसका हम टेंस चेंज नहीं करेंगे।
तो आप अच्छी तरह समझ लीजिए, यहाँ टेंस चेंज होगा और यहाँ टेंस चेंज नहीं होगा। कारण फिर समझ जाएँगे, क्योंकि ये पास्ट में है टेंस चेंज होगा, ये प्रेजेंट में है इसका टेंस चेंज नहीं होगा, ये फ्यूचर में है इसका टेंस चेंज नहीं होगा। तो फिर हम रूल की बात कर लेते हैं। रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस यदि पास्ट टेंस में है केवल तब ही रिपोर्टेड स्पीच का टेंस चेंज होगा, और उस शर्त में भी रिपोर्टेड स्पीच का टेंस चेंज नहीं होगा यदि वो यूनिवर्सल ट्रूथ है, यानी कि स्पीच आपकी यूनिवर्सल ट्रूथ है, हैबिचुअल फैक्ट है, प्रोवर्ब है, हिस्टोरिकल फैक्ट है, तो हम उसका टेंस चेंज फिर भी नहीं करेंगे। अब देखते हैं, समझ गए होंगे इनको, तो इसे कैसे चेंज किया। तो ही सेड टू मी, तो ही टोल्ड मी हो गया, दैट यहाँ तक तो आप जानते ही हैं। आई कैन डू दिस, तो ही कुड डू दिस, इन्होंने कैन का कुड कर दिया। ही सेज टू मी, तो ही टेल्स मी कर दिया, that I can do this, तो ही कैन डू दिस, इन्होंने कैन का कैन रहने दिया, चेंज नहीं किया। क्यों? क्योंकि ये प्रेजेंट में है। कुड क्यों कर दिया? क्योंकि ये पास्ट में है। He will say comma inverted comma I can do this, he will say that he can do this, तो हमने कैन को चेंज नहीं किया। अब टेंस चेंज कैसे होते हैं ये बात आप चुटकियों में या उंगलियों पर याद कर लीजिए। यानी कि प्रेजेंट के पहला नियम, प्रेजेंट के चारों टेंस पास्ट के उन्हीं चारों में बदलते हैं, ये बात नोट कर लीजिए। प्रेजेंट के चारों टेंस पास्ट के उन्हीं चारों में बदल जाते हैं। प्रेजेंट इंडेफिनिट पास्ट इंडेफिनिट बदल जाता है, प्रेजेंट कंटिन्यूस पास्ट कंटिन्यूस में बदल जाता है, प्रेजेंट परफेक्ट पास्ट परफेक्ट में बदल जाता है, present perfect continuous past perfect continuous में बदल जाता है। एक बात याद हो गई, यानी कि प्रेजेंट के चारों उन्हीं के चारों में। और पास्ट टेंस में देखिए, पास्ट इंडेफिनिट पास्ट परफेक्ट में बदल जाता है, past continuous past perfect continuous में बदल जाता है, ये कि एक छोड़ के बदल जाते हैं। अगर सेंटेंस आपका रिपोर्टेड स्पीच का पास्ट परफेक्ट में है तो नहीं बदलेगा, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस में तो नहीं बदलेगा। दो बातें समझ के आ गई होंगी। तीसरी बात, फ्यूचर टेंस की बात करें, बिल का वुड हो जाता है, सेल का शुड होगा, कैन का कुड होगा, मेक का माइट होगा, और इनकी जगह would, should, could, might, must और बहुत सारे मॉडल वर्ब आते हैं, तो उनको नो चेंज करेंगे। अब एग्जाम्पल देखिए, he said I play a match daily, तो he said that I play, तो natural he played the match daily. Past indefinite past तो प्रेजेंट इंडेफिनिट बराबर प्रेजेंट पास्ट इंडेफिनिट बदल गया, यानी कि प्रेजेंट इंडेफिनिट पास्ट के उसी इंडेफिनिट में बदल गया, यानी कि पास्ट इंडेफिनिट बदल गया। The teacher said to me you are not doing well, तो teacher told me that I was not doing well, present continuous change हो गया पास्ट कंटिन्यूअस में। He said I wrote that letter, तो he she said that she had written that letter, यानी कि पास्ट इंडेफिनिट बदल गया पास्ट परफेक्ट में। तो समझ गए कैसे कैसे चेंज हुए। अब ध्यान रखिए चेंज क्या होता है, चेंज होती है वर्ब, वर्ब तो चेंज करते हैं। अगर आपको टेंस समझ में नहीं आ रहे होंगे, टेंस याद नहीं है कि प्रेजेंट इंडेफिनिट पास्ट इंडेफिनिट या कौन सा कैसे पहचान होती है, तो आप सीधे भी कर सकते हो। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दिखाई दे तो सेकंड में बदल दीजिए, डू नॉट दिखाई दे तो डिड नॉट में बदल दीजिए, इज एम आर दिखाई दे तो वॉज वर में बदल दीजिए, हैज हैव को हैड में बदल दीजिए, वर्ब की सेकंड फॉर्म दिखाई दे तो हैड के साथ थर्ड फॉर्म रख दीजिए, डिड नॉट के साथ फर्स्ट फॉर्म दिखाई दे तो हैड नॉट के साथ थर्ड फॉर्म रख दीजिए, हैड वर्ब की थर्ड फॉर्म दिखाई दे तो नहीं बदलिए, हैड बीन के साथ वर्ब की आईएनजी रखिए तो नहीं बदलिए, विल का वुड कर दीजिए, शैल का शुड कर दीजिए, कैन का कुड कर दीजिए, मे का माइट कर दीजिए। इतना आप कर देंगे तो टेंस ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा। और कुछ नियरनेस दर्शाने वाले शब्द हैं, जिसका दैट, दीज का दोज, नाउ का देन, टुडे का दैट डे, टू नाइट का दैट नाइट, यस्टरडे का प्रीवियस डे या द डे बिफोर, टुमारो का द नेक्स्ट डे, ये आयोगों का बिफोर, इनमें बदल देते हैं। और ये भी तभी बदल देते हैं जब रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस पास्ट में है। तो ये थे हमारे कुछ रूल्स, उम्मीद करें समझ में आया होगा। इसके बाद हम इंट्रोगेटिव सेंटेंस लेके होंगे और हो सकता है अगले थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लें। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, all the best.